Hello everyone, welcome to the third lecture on straight line. पिछले दो वीडियोस में हमने डिस्कस किया था स्लोप ऑफ द लाइन के बारे में और हमने डिस्कस किया various forms of equation of line. अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पे जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और उसमें से सबसे पहले हम बात करेंगे the general equation of line. तो इक्वेशन क्या होती है, जनरल इक्वेशन क्या होती है, क्योंकि हमने डिफरेंट टाइप, टाइप ऑफ इक्वेशंस पढ़ी, डिफरेंट फॉर्म्स पढ़ी, अ, इक्वेशन ऑफ लाइन के बारे में। तो हम सबसे पहले जनरल इक्वेशन समझते हैं कि लाइन की जनरल इक्वेशन क्या होती है। तो किसी भी लाइन को आप रिप्रेजेंट कर सकते हो in the form of A x plus B Y plus C equal to zero. अब यहाँ पर कोई भी वैल्यू जीरो हो सकती है। तो जनरल फॉर्म जो होती है जहाँ पे ए, बी और सी कोई कांस्टेंट होंगे और एक्स और वाई तो आपको पता है जो एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट होता है किसी भी पॉइंट का उस लाइन पे वो होगा। तो यहाँ पर इस तरीके से हम किसी भी लाइन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो सबसे बेसिक फॉर्म जो होती है, सबसे जनरल फॉर्म जो होती है, this is called general equation of line. तो ये जनरल फॉर्म होती है इक्वेशन ऑफ लाइन की। अब इस general equation of line को हम कंपेयर करने वाले हैं वेरियस फॉर्म्स के साथ जो कि हमने पिछले वीडियो में देखा था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो एक बार मैं फिर से कह रहा हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको याद होगा slope intercept form हमने पढ़ा था। तो slope intercept form क्या कहता है? slope intercept form कहता है कि किसी भी जो इक्वेशन ऑफ लाइन जो होती है that is y is equal to m x plus c. तो इक्वेशन ऑफ लाइन आप कहते हो y is equal to m x plus c. अब ये c उस पिछले वाले c से डिफरेंट है, इसको हम स्मॉल लेटर में डिनोट करते हैं। इस c को जो है हम स्मॉल लेटर में डिनोट करते हैं, जबकि जो जनरल इक्वेशन होती है that is a x plus b y plus c equal to zero, वहां पे ए बी सी हम कैपिटल से डिनोट कर रहे हैं ताकि आपको डिफरेंस समझ में आ जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं m, m is slope of the line, ये आपको ऑलरेडी पता है, and c is y intercept. C क्या होता है? Y intercept. अब हम इसको कंपेयर करते हैं a x plus b y plus c equal to zero से। तो आपको पता है कि a x plus b y plus c equal to zero होता है। तो हम y वाली टर्म को एक तरफ रहने देते हैं, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड में, और बाकी हम राइट हैंड साइड में भेज देते हैं। तो आपको क्या मिलेगा, b y is equal to minus a x minus c, और you can say y is equal to minus a by b x minus c by b. तो b से हम डिवाइड कर देते हैं राइट हैंड साइड में, तो ये जो फॉर्म हो जाएगी ये हो जाएगी y is equal to minus a x by b minus c by b. अब हम एक काम करते हैं, अब हम इन दोनों इक्वेशन को, ये दोनों इक्वेशन आपको यहाँ पे दी हुई है, इन दोनों इक्वेशन को जरा कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पे y आपको दिख रहा है, यहाँ पे y आपको दिख रहा है, यहाँ पे x आपको दिख रहा है, यहाँ पे x आपको दिख रहा है। अब देखिए यहाँ पे देखिए x का जो कोफिशिएंट है वो क्या है, m, और यहाँ पे क्या है, माइनस ए बाई बी। तो आप कह सकते हो कि जो जनरल इक्वेशन होती है लाइन की, वहां पे आप स्लोप डायरेक्टली पता कर सकते हो। तो slope of line कितना आ रहा है, that is equal to minus a by b. और ये जो c है, c को हम जो कांस्टेंट टर्म है उसको कंपेयर करेंगे इसके साथ, तो यानी कि स्मॉल c यानी कि y इंटरसेप्ट जो होता है इस लाइन का y इंटरसेप्ट, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं अलग से y intercept, y intercept क्या हो जाएगा, that is equal to minus c by b, यहाँ पे कैपिटल C होगा, तो y इंटरसेप्ट जो आ रहा है that is minus c by b. यानी कि अगर आपको कंपेयर करना है कि a x plus b y plus c equal to zero कोई भी इक्वेशन आपको दी हुई है और आपको पूछा गया इसका स्लोप क्या होगा, तो आप सीधा कह सकते हो इसका स्लोप होगा माइनस ए बाई बी। तो बड़े इजीली आप कंपेयर कर सकते हो इन दोनों इक्वेशंस को, इन दोनों फॉर्म्स को, चाहे वो slope intercept form हो या जनरल इक्वेशन हो। तो slope intercept form में से जनरल इक्वेशन से आप slope intercept form वाली फॉर्म भी लेके आ सकते हो, यानी कि स्लोप पता कर सकते हो और वाई इंटरसेप्ट पता कर सकते हो। नेक्स्ट हम चलते हैं intercept form पे। तो intercept form अगेन हम intercept form आपने पढ़ी होगी, that is x by a is equal to या x by a plus y by b, यहाँ पे होता था x by a plus y by b is equal to mine equal to होता था वन। तो ये आपने फॉर्म पढ़ी है। अब यहाँ पे अगर हम कंपेयर करें, किसको कंपेयर करें, a x plus b y plus c equal to zero को, तो इस तरीके की फॉर्म हम लेके आ सकते हैं। तो आपको पता है यहाँ पे आपको x चाहिए, लेफ्ट हैंड साइड में x और y दोनों आपको चाहिए और c नहीं चाहिए, तो c को हम राइट हैंड साइड में लेके आ जाते हैं। तो ये बन जाएगा a x plus b y plus c is equal to zero. Now या हम कह सकते हैं a x plus b y is equal to minus c, equal to हो जाएगा माइनस सी। अब हमको क्या चाहिए, राइट हैंड साइड में आप देख सकते हो यहाँ पे हमको चाहिए वन, तो वन चाहिए तो हम क्या करेंगे, dividing both side by c, c से या माइनस सी से डिवाइड कर लेते हैं क्योंकि हमको पॉजिटिव वन चाहिए, नेगेटिव नहीं चाहिए। तो dividing both side by minus c, तो डिवाइड कर लेते हैं a x divided by minus c plus b y divided by minus c is equal to minus c divided by minus c, minus c divided by minus c that is one. अब हमको एक और काम करना है, हमको यहाँ पे x का कोएफिशिएंट यहाँ पे देख सकते हो आप, x का कोएफिशिएंट कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे x के साथ जो है वो कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे हम एक काम करते हैं, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को a से डिवाइड कर लेते हैं और b y by minus c में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को b से डिवाइड कर लेते हैं। तो उससे क्या हो जाएगा, अगर मैं न्यूमरेटर को डिवाइड करता हूँ तो मैं यहीं पे लिख देता हूँ इस तरीके से, इसको भी डिवाइड कर लेते हैं, इसको भी डिवाइड कर लेते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और इसको और इसको दोनों को b से डिवाइड कर लेते हैं, तो b और b यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, a और a यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा x by minus c divided by a plus b by minus c by b is equal to one. तो आप कह सकते हो कि इस केस में जरा कंपेयर कीजिए x बाई ए और यहाँ पे क्या है x by minus c by a, यानी कि x इंटरसेप्ट जो होगा, x इंटरसेप्ट, x इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा हमारा, that is minus c by a, जो आपकी general equation of line है, वहाँ से आप डायरेक्ट एक्स इंटरसेप्ट पता कर सकते हो और वाई इंटरसेप्ट भी आप डायरेक्ट पता कर सकते हो। तो वाई इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा हमारे पास, that is minus c by b, ये हो गया हमारा वाई इंटरसेप्ट। अच्छा, इसके अलावा एक और तरीका है कि अगर आपको पता है कि अगर एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट इस जनरल इक्वेशन से आपको डायरेक्ट एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट निकालना है, तो आपको पता है वाई इंटरसेप्ट निकालने के लिए एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अगर एक्स जीरो हो जाएगा तो उस केस में आपको वाई इंटरसेप्ट मिल जाएगा। तो एक्स की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो वाई की वैल्यू डायरेक्ट मिल जाएगी माइनस सी बाई बी। और अगर आपको एक्स इंटरसेप्ट चाहिए तो वाई की वैल्यू को जीरो पुट कर दो इस इक्वेशन में, तो डायरेक्ट एक्स की वैल्यू मिल जाएगी that is minus c by a. तो आप अगर इसको याद रख सकते हो तो इसको याद कर सकते हो, और अगर याद नहीं होता है आपसे तो आप एक काम कीजिए, आपको ये पता होना चाहिए कि एक्स इंटरसेप्ट मतलब ये एक्स एक्सिस पे होगा, वहां पे वाई की वैल्यू को जीरो पुट कर दीजिए, क्योंकि एक्स एक्सिस पे वाई की वैल्यू जीरो होती है। और वाई इंटरसेप्ट यानी कि वाई एक्सिस पे जहां पे लाइन कट करती है तो वहां पे एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होगा, तो वहां पे एक्स की वैल्यू जीरो पुट करोगे तो आपको वाई डायरेक्टली मिल जाएगा माइनस सी बाई बी। तो आई होप कि आपको ये चीज भी समझ में आ गई होगी, बहुत सिंपल है। नेक्स्ट आपके पास है normal form. अब normal form थोड़ा सा ट्रिकी है। तो normal form जैसे कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, normal form क्या होता था, normal form थी x cos omega plus y sine omega is equal to p. तो ये normal form आपने पढ़ी थी। अब हम एक काम करते हैं, हम जरा इसको कंपेयर करते हैं किससे, that is a x plus b y plus c is equal to zero. तो ये आप कह सकते हो a x plus b y is equal to minus c. अब अगर मैं ये मानूं कि ये दोनों की दोनों इक्वेशंस जो हैं वो सेम हैं, क्योंकि फॉर्म ही तो अलग हैं, इक्वेशंस तो सेम ही होंगी। तो अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को सेम मानूं, क्योंकि सेम कब होंगी ये कि अगर मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगा, थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा इक्वेशन को, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अगर ये सेम इक्वेशन होती है, यहाँ पे ध्यान से समझिए इस चीज़ को कि अगर ये दोनों इक्वेशन सेम होती हैं, क्योंकि a x plus b y equal to something, यहाँ पे भी एक्स इंटू समथिंग, या यहाँ पे भी ए एक्स या समथिंग पी एक्स प्लस या c x plus d x is equal to e समझ के आप कर सकते हो। तो इस फॉर्म में लिखा हुआ है, दोनों आपको सेम इक्वेशन के लिए है क्योंकि सेम लाइन की ही इक्वेशंस हैं। तो हम क्या करेंगे कि उनके जो कोऑर्डिनेट्स हैं, एक्स कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट और जो कांस्टेंट टर्म्स हैं उनका रेशियो क्या होना चाहिए, इसका मतलब सेम होना चाहिए, तभी वो सेम इक्वेशन होंगी। यानी यहाँ से आपको क्या मिलता है, यहाँ से हमको पता चलता है कि क्या सेम होना चाहिए, आपका जो रेशियो है एक्स के कोफिशिएंट्स का, एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पे है ए, एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पे है कॉस ओमेगा। तो आप कह सकते हो यहाँ पे क्या होना चाहिए, cos omega by a, cos omega by a equal to y के जो कोफिशिएंट है यानी कि sine omega by b, sine omega by b equal to क्या होना चाहिए, पी बाय माइनस सी। जो कांस्टेंट टर्म्स हैं इनका रेशियो हमेशा क्या रहना चाहिए, सेम रहना चाहिए, तब जाके आप कहोगे कि ये इक्वेशन सेम लाइन की है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि हमने यहाँ पर क्या किया है। तो अगर यहाँ से आप कंपेयर कीजिए जरा, तो आप यहाँ से देख सकते हो cos omega by a equal to sine omega by b is equal to p by minus c.
तो यहाँ से आप कह सकते हो cos omega is equal to, देखो cos omega by equal to P by minus C आ रहा है, तो क्या हो जाएगा P into A divided by minus C. और उसी तरीके से आप साइन ओमेगा भी यहाँ से लिख सकते हो, sine omega is equal to क्या हो जाएगा, क्योंकि sine omega by B equal to P by C, तो यहाँ से आप क्लियरली देख सकते हो कि sine omega by B is equal to P by minus C आ रहा है, तो साइन ओमेगा इक्वल टू क्या हो जाएगा P into B divided by minus C. तो ये हमको मिल गई कॉस ओमेगा और साइन ओमेगा की वैल्यूज। तो अब हम कंपेयर करेंगे कि कैसे हम डायरेक्ट कॉस ओमेगा और साइन ओमेगा की वैल्यू पता कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पता होगा कि P जो होता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है लाइन का ओरिजिन से, और कॉस ओमेगा यानी कि ओमेगा जो एंगल होता है वो उस परपेंडिकुलर का और एक्स एक्स के बीच का जो एंगल होता है उसको हम ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो वो हमने पिछले वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस किया था। तो अब हम एक काम करते हैं, इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन वन, इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन टू, और यहाँ पे स्क्वायर करेंगे। तो squaring and adding equation one and two, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ cos square omega plus sine square omega. तो अगर मैं दोनों को ऐड कर लूँ तो ये क्या हो जाएगा, that is equal to P square A square by C square plus, यहाँ पे सेकंड इक्वेशन ये नेगेटिव है तो नेगेटिव का तो स्क्वायर पॉजिटिव ही रहेगा, that is P square B square by C square. तो यहाँ से आप देखोगे cos square omega plus sine square omega equal to one होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा one is equal to P square आप कॉमन ले सकते हो यहाँ से, तो सी स्क्वायर दोनों के डिनोमिनेटर में आ रहा है तो हमको मिलेगा यहाँ पे A square plus B square, और दोनों का डिनोमिनेटर कॉमन है तो बाई सी स्क्वायर मैं यहाँ से लिख सकता हूँ। तो यहाँ से मुझे मिल रहा है P square is equal to C square, यहाँ पे कैपिटल है सब कुछ, C square by A square plus B square, यानी कि आपको परपेंडिकुलर डिस्टेंस डायरेक्टली मिल जाएगा, that is equal to P is equal to plus minus C divided by square root of A square plus B square. ये आपको परपेंडिकुलर डिस्टेंस की वैल्यू मिल गई, यानी जो P की वैल्यू है ये आपको यहाँ से डायरेक्टली मिल जाएगी। तो that is equal to plus minus C by square root of A square plus B square. और यहाँ से आप चाहो तो कॉस ओमेगा और साइन ओमेगा की वैल्यू भी कैलकुलेट कर सकते हो। कैसे, यहाँ पे आपको क्लियरली दिखा दिया हुआ है, दैट इज ये P की वैल्यू हमें मिल गई। P की वैल्यू हम इक्वेशन वन और टू में अगर पुट कर लेते हैं तो यहाँ पे आप पुट करके देखिए, तो देखिए C की जब वैल्यू मैं पुट करूंगा तो cos omega is equal to क्या हो जाएगा, जब मैं P की वैल्यू पुट करूंगा यहाँ से तो क्या हो जाएगा, that is C plus minus C, C C देखिए कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, तो मुझे क्या मिल जाएगा plus minus A divided by square root of A square plus B square. और उसी तरीके से साइन ओमेगा की वैल्यू आपको मिल जाएगी, sine omega is equal to plus minus B divided by square root of A square plus B square. और ये आपको मिल गई normal form. तो normal form से आप डायरेक्टली यानी कि normal form की फॉर्म में कैसे लेके आ सकते हो। normal form से आपको क्या चाहिए, अगर जो a x plus b y plus c equal to zero की फॉर्म दी हुई है, यानी कि जो general equation of line दी है और आपको normal form लिखनी है वहां से, तो उसके लिए आपको चाहिए पी। पहले पी की वैल्यू निकालेंगे, फिर कॉस ओमेगा और साइन ओमेगा की वैल्यू निकालेंगे और उसको इक्वेशन में आप पुट कर सकते हो। तो I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास distance of a point from a line. तो यहाँ पे आप देख सकते हो हम हमें दिया हुआ है एक पॉइंट, ये मान लेते हैं पॉइंट पी है, ये पॉइंट पी आपको दिया हुआ है, यानी कि पी के कोऑर्डिनेट्स आपको गिवन होंगे। तो ये पॉइंट पी है जिसके कोऑर्डिनेट्स गिवन है हमको, that is x one y one. उसके अलावा एक लाइन गिवन है जिसकी हमको इक्वेशन पता है। लाइन गिवन होने का मतलब क्या हुआ, इसकी ये लाइन एल है, इसकी इक्वेशन है a x plus b y plus c is equal to zero. ये लाइन है, इस लाइन का हमको डिस्टेंस पता करना है इस पॉइंट पी से। डिस्टेंस कैसे, परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑब्वियसली, ये डिस्टेंस डी मान लेते हैं। तो ये पी एम जो है एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेते हैं और उसका डिस्टेंस डी है। यही डी हमको पता करना है कि कितना होगा अगर हमको लाइन की इक्वेशन गिवन है और एक पॉइंट गिवन है जिससे हमको डिस्टेंस पता करना है उस लाइन का। तो यहाँ पे हम एक और चीज़ देख लेते हैं कि अगर मुझे equation of line पता है और क्यू और आर उसके एक्स और वाई इंटरसेप्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हो पॉइंट क्यू पे वो क्या कर रहा है, एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रहा है और पॉइंट आर पे वो वाई एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रहा है। तो क्यू और आर पे वो एक्स और वाई एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रहा है और आपको पता है कि क्यू, क्यू पे उसका जो एक्स इंटरसेप्ट हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, माइनस सी बाई ए, क्योंकि वाई की वैल्यू यहाँ पे आप इक्वेशन में जीरो पुट कीजिए लाइन की इक्वेशन में, क्योंकि ये लाइन पे ही है ये पॉइंट, तो सेटिस्फाई करेगा। वाई की वैल्यू जीरो पुट करोगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी माइनस सी बाई ए, तो वही है। और अभी मैंने आपको बताया भी था कि x intercept minus c by a होता है। उसी तरीके से आर पॉइंट जो है वो आप देख सकते हो यहाँ पे आर पॉइंट वो वाई एक्सिस पे है, यानी कि वहाँ पे एक्स की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो वाई कितना हो जाएगा माइनस सी बाई बी। और अभी हमने डिस्कस किया था कि x intercept minus c by a होता है और y intercept minus c by b होता है अगर equation of line है a x plus b y plus c equal to zero. तो यहाँ से यानी कि मुझे पता चल गए पॉइंट क्यू और पॉइंट आर दोनों के इंटरसेप्ट भी पता चल गए, यानी कि इक्वेशन के कोऑर्डिनेट्स भी पता चल गए। तो अब हम एक काम करते हैं, अगर हमको ये डिस्टेंस डी निकालना है, यानी कि पी एम जो डिस्टेंस है वो पता करना है, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, तो हमको एक चीज़ पता है, जो ट्रायंगल पी क्यू आर दिख रहा है उसका एरिया हम कैलकुलेट कर सकते हैं बड़े इजीली। तो कैसे कर सकते हैं, आपको पता है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल जो होता है, area of triangle P Q R, area of triangle P Q R आप लिख सकते हो, वो होता है half into base into height. तो हाफ इंटू बेस, बेस क्या है यहाँ पे, बेस हम मान लेते हैं क्यू आर, क्योंकि हमको परपेंडिकुलर हाइट पता है दैट इज पी एम। तो बेस में मान लेता हूँ क्यू आर को और इंटू हाइट, हाइट कितनी है हमारे पास, हाइट है हमारे पास पी एम, तो इंटू मैं लिख लेता हूँ पी एम। तो half into Q R into P M, ये area of triangle P Q R हो जाएगा। लेकिन एरिया ऑफ ट्रायंगल का एक और फॉर्मूला था, जब आपको तीनों वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स दिए होते हैं, area of triangle P Q R, तो आपको पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं that is x one y one, point Q के कोऑर्डिनेट्स यानी कि एक्स टू वाई टू मैं ये मान लेता हूँ, और पॉइंट आर के coordinates x three y three मैं ये मान लेता हूँ। तो अगर आपको तीनों पॉइंट्स के, तीनों वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स पता है तो एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला आपको ऑलरेडी पता है, that is Half into modulus of x one into y two minus y three plus x two into y three minus y one plus x three into y one minus y two. ये आपका ट्रायंगल का एरिया होता है। और अगर हम कंपेयर करें दोनों को, तो क्योंकि दोनों area of triangle P Q R के ही फॉर्मूला हैं, तो हम क्या करेंगे, दोनों को कंपेयर करेंगे। तो क्या हो जाएगा, कंपेयर कीजिए हाफ इंटू क्यू आर, तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो यहाँ से half into Q R into P M is equal to half into x one into y two minus y three plus x two into y three minus y one plus x three into y one, यहाँ पे थ्री आ जाएगा, x three into y one minus y two, आप इस तरीके से लिख सकते हो। और अब हमको क्या करना है, अब हमको ये वैल्यूज पुट करनी है। तो ये क्या हो जाएगा, देखिए हाफ इंटू क्यू आर, अभी क्यू आर डिस्टेंस कैसे पता चलेगा, तो क्यू के पॉइंट्स भी, पॉइंट क्यू के कोऑर्डिनेट्स मुझे पता है और पॉइंट आर के कोऑर्डिनेट्स मुझे पता है, तो मैं डायरेक्टली क्या डिस्टेंस फॉर्मूला से क्यू आर पता कर लेता हूँ। That will be equal to square root of x two minus x one का स्क्वायर, तो यहाँ पे x two minus x three का स्क्वायर कर लेते हैं, यानी कि minus c by a minus x three, यानी कि माइनस जीरो का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा y two minus y three का होल स्क्वायर, यानी कि जीरो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा सी बाई बी का होल स्क्वायर। तो ये तो डिस्टेंस मिल गया Q R into P M, into P M कितना है हमारे पास, पी एम हमारे पास डी, तो इंटू हो जाएगा डी इक्वल टू, ये किसके इक्वल होगा, ये होगा हाफ इंटू, यहाँ पे देख लीजिए क्योंकि ये किसके इक्वल होगा, ये जो आपके कोऑर्डिनेट्स दिए हैं, तो हम लिख सकते हैं इसको that is equal to half into x one, x one की वैल्यू तो एक्स वन ही रहेगी, जस्ट वैल्यू पुट करनी है हम लोगों को, into y two minus y three, तो देखिए वाई टू यहाँ पे जीरो हो गया, माइनस वाई थ्री यानी कि प्लस हो जाएगा सी बाई बी, प्लस यहाँ पे आएगा वो एक्स टू, एक्स टू की वैल्यू चेक करते हैं, that is minus c by a, तो इसको माइनस ही कर देते हैं, माइनस सी बाई ए हो जाएगा into x two into y three minus y one, तो वाई थ्री आपको दिख रहा है that is minus c by b, तो वाई थ्री है minus c by b minus y one, y one की वैल्यू क्या है, वाई वन की वैल्यू तो वाई वन ही है, तो इसको वाई वन ही रहने देते हैं, plus x three, x three कितना हमारे पास, एक्स थ्री है जीरो, तो जीरो के साथ आप कुछ भी मल्टीप्लाई करोगे सब जीरो ही होना है, तो एक्स थ्री इंटू क्या है y one minus y two, तो वाई वन कितना है, वाई वन तो वाई वन ही है, minus y two, y two क्या है जीरो है, तो ये वैल्यू आ जाएगी। और अब हम इसको आगे सॉल्व करते हैं, तो आप यहाँ से क्लियरली देख सकते हो दैट इज हाफ इंटू देखिए minus c by a minus zero, यानी कि माइनस सी बाई ए का होल स्क्वायर, तो डी को हम आगे लिख लेते हैं, तो ये डी बाई टू हो जाएगा, या फिर आप ऐसे ही रहने देते हैं, हम हाफ इंटू डी इंटू ये क्या हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ, आप यहाँ से क्लियरली देख सकते हैं स्क्वायर रूट ऑफ क्या आ जाएगा, ये आएगा c square by a square plus c square by b square, d मैंने आगे लिखा लिखा है, तो इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ पे, देन इक्वल टू हो जाएगा। वैसे आप यहाँ पे हाफ हाफ कैंसिल भी कर सकते हो, तो यहाँ पे हम हाफ हटा देते हैं क्योंकि दोनों जगह हाफ है, तो ये हाफ और हाफ ही कैंसिल कर लेते हैं। तो ये हाफ मैंने हटा दिया है, यहाँ पे केवल डी बचा हुआ है। इक्वल टू आ जाएगा यहाँ से modulus of x one into ये हो जाएगा सी बाई बी, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे सी बाई बी, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो C x divided by B minus, यहाँ पे देखिए माइनस आगे क्या आ रहा है सी इंटू सी, यानी कि यहाँ पे आ रहा है सी इंटू सी हो गया सी स्क्वायर, तो माइनस माइनस से प्लस हो जाएगा C square divided by A B plus, यहाँ पे प्लस भी आ रहा है देखिए, तो प्लस कितना आ रहा है यहाँ पे माइनस माइनस से प्लस हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा C Y one divided by यहाँ पे केवल क्या आ रहा है ए आ रहा है, तो ये हो जाएगा आपका फॉर्मूला। नाउ अब हम एक काम करते हैं, हम लिख सकते हैं यहाँ पे d is equal to, या एक काम करते हैं पहले इसको एलसीएम ले लेते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा d into square root of, यहाँ पे देखिए सी स्क्वायर दोनों जगह से कॉमन आ रहा है, तो यहाँ पे हम सी स्क्वायर बाहर ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा d इंटू सी और ये one by A square plus one by B square बच जाएगा। तो वहाँ पे आप इसको एलसीएम ले, ले, सक, ले सकते हैं ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो यहाँ आ जाएगा A square plus B square by A square B B square, A square B square is equal to क्या हो जाएगा ये, यहाँ पे भी देखिए एलसीएम ले लेते हैं, तो एलसीएम यहाँ पे क्या आ रहा है मॉडुलस ऑफ ए बी को हम यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं, तो यहाँ पे बी है तो यहाँ पे हो जाएगा ए सी प्लस यहाँ पे आ जाएगा सी इंटू यहाँ पे सी स्क्वायर है तो इसको सी स्क्वायर ही रहने देते हैं, सी वाई वन यहाँ पे ए है डिनोमिनेटर में तो ये हो जाएगा B C, A C into X हो जाएगा ये, बी सी इंटू वाई हो जाएगा plus C square as it is रहेगा, डिवाइडेड बाय न्यूमरेटर, डिनोमिनेटर में ए बी ही रहेगा। अब यहाँ से आप क्लियरली देखोगे तो इस साइड में देखिए ए स्क्वायर बी स्क्वायर को भी आप बाहर लेके आ सकते हो, तो ये हो जाएगा D C divided by C capital होगा यहाँ पे, डिवाइडेड बाय ए बी, क्योंकि स्क्वायर रूट के अंदर है, और यहाँ पे बचेगा square root of A square plus B square, और दूसरी जगह क्या बच जाएगा देखिए मॉड के अंदर क्या क्या मिल रहा है हमको, मॉड के अंदर मिल रहा है हमको एक ए, यहाँ पे सी कॉमन आ रहा है तो सी को कॉमन ले लीजिए, बाकी बच रहा है ए एक्स, एक्स भी नहीं, यहाँ पे मेरे ख्याल से एक्स वन और वाई वन था तो मैं इसको करेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे एक्स वन था और यहाँ पे वाई वन था, तो ए एक्स वन क्योंकि एक्स और वाई तो है ही नहीं यहाँ पे, A X one plus B Y one plus C बच जाएगा हमारे पास यहाँ पे, डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय क्या आ रहा है हमारे पास ए बी आ रहा है। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो सी से सी इस तरफ कैंसिल कर सकते हो और ए बी से ए बी कैंसिल कर सकते हो, तो यहाँ से आपको क्लियरली डी मिल गया। तो जो डिस्टेंस होगा that is equal to modulus, तो मॉड्यूलस का ध्यान रखना, that will be equal to modulus of A X one plus b y one plus c divided by square root of a x square. यहाँ पे मॉड होगा, ये चीज़ ध्यान रखेंगे, मॉड होगा ये, डिवाइडेड बाय ये हो जाएगा a square plus b square. यानी कि आप डिस्टेंस डायरेक्टली पता कर सकते हो, ये आपको डिस्टेंस का फॉर्मूला मिल गया। तो आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि कैसे आप डिस्टेंस डायरेक्टली पता कर सकते हो। काफ़ी इजी ये प्रोसेस था। और अब हम पहुंचते हैं लास्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे है distance between two parallel lines. अब दो इंटरसेक्टिंग लाइंस के बीच में तो हम डिस्टेंस नहीं पता कर सकते हैं क्योंकि हर पॉइंट पे डिस्टेंस अलग-अलग हो जाएगी। तो हम पैरेलल लाइंस के बीच में डिस्टेंस पता करेंगे क्योंकि वो हमेशा सेम रहती है। तो यहाँ पर एक पैरेलल लाइन है दो, यहाँ पे ये लाइन L1 मान लेते हैं और इस लाइन को हम L2 मान लेते हैं। तो लाइन L1 की जो इक्वेशन है वो है y is equal to m x plus c one. यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो y is equal to m x plus c one. और लाइन L2 की जो इक्वेशन है y equal to m x plus c two, यानी कि इसका जो इंटरसेप्ट है y intercept c one और सी टू है। और यहाँ पे हमने ऐसा क्यों किया, ये चीज़ ध्यान से समझिए। यहाँ पे हमने ऐसा इसलिए किया है क्योंकि जो uh, m है, क्योंकि दोनों का स्लोप हमने m रखा है, क्योंकि पैरेलल लाइंस, दो पैरेलल लाइंस का स्लोप हमेशा क्या होता है, सेम होता है। अब मान लेते हैं इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, दोनों पैरेलल लाइंस के बीच का जो डिस्टेंस है वो d है। तो अब हम एक काम करेंगे, आ, हम इसको वैसे दो तरीके से कर सकते थे, हम यहाँ पर भी यूज़ कर सकते थे, हमने यहाँ पे यूज़ करना ज़्यादा अच्छा समझा उसको। तो हम एक काम करते हैं, ये जो पॉइंट है पॉइंट ए ले लेते हैं जो कि एक्स एक्सिस पे है और वो लाइन L1 पे है। तो फर्स्ट लाइन पे जो पॉइंट है, पॉइंट ए एक्स एक्सिस पे है, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, जो y इंटरसेप्ट है, क्योंकि y की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। यहाँ पे y की वैल्यू अगर जीरो पुट करोगे तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, minus c one by m, और y की वैल्यू जीरो। तो यानी कि पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स हमको यहाँ से इजीली मिल गए, क्या, minus c one by m. बड़ा सिंपल था, पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स मिल गए। और अब अभी जो हमने टॉपिक पढ़ा था, क्या टॉपिक पढ़ा था कि एक जो लाइन है, कौन सी लाइन मान लेते हैं, सेकंड लाइन है, y is equal to m x plus c two, उस लाइन का जो डिस्टेंस है वो कैसे पता करना है, किससे पता करना है, एक पॉइंट से। कौन से पॉइंट से, ए से। अब पॉइंट ए का जो डिस्टेंस होगा इस लाइन से वो डी ही रहेगा, मुझे यही डी तो पता करना था। तो हम इसको किस फॉर्म में लेके आ गए, हम इसको distance of a point from a line वाली फॉर्म में लेके आ गए। इस एक लाइन पर हमने एक पॉइंट पता कर लिया और फिर उस पॉइंट से दूसरी लाइन का डिस्टेंस पता कर लेंगे, वही डिस्टेंस बिटवीन टू लाइंस हो जाएगा। बड़ा सिंपल सा एक फंडा था। तो अब हमारे पास अगर इक्वेशन ऑफ लाइन जो है y is equal to, अब इसको लेकिन सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखना है, तो लाइन की इक्वेशन होती थी उस समय a x plus b y plus c is equal to zero, और यहाँ पे हम लाइन L2 की बात करें क्योंकि लाइन L2 से डिस्टेंस पता करना है, तो ये है y equal to m x plus c two. तो एक काम करते हैं, y को उधर भेज देते हैं हम लोग, तो ये हो जाएगी, देखिए ये हो जाएगी distance m x minus y plus c two is equal to zero. इसके साथ कंपेयर करेंगे तो ए इज इक्वल टू हो गया m, b is equal to हो गया y का कोफिशिएंट हो गया माइनस वन और c जो होगा वो हो गया सी टू। और जो पॉइंट है x one y one, x one y one, उनकी जगह पे कौन आ गया, एक्स वन क्या है यहाँ पे minus c one by m और वाई वन की जगह पे आ गया जीरो। तो इस पॉइंट से डिस्टेंस पता करना है। तो आपने अभी फॉर्मूला पढ़ा था d इज इक्वल टू होता है mod of a x one plus b y one plus c divided by capital C लिख रहा हूं यहाँ पे, divided by square root of a square plus b square. बड़ा सिंपल है। तो अब एक काम करते हैं, हम डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करते हैं। ए, ए की जगह पे देखिए क्या है, एम, एम है m into x one, x one कितना है, एक्स वन है minus c by c one by m, minus c one by m, correct, plus b y one, तो बी की जगह पे देखिए क्या है, बी यानी कि वाई का कोफिशिएंट, तो बी की जगह पे क्या है माइनस वन, तो माइनस लिख लेता हूँ यहाँ पे, minus one into y one, y one कितना है यहाँ पे जीरो है, तो इसको हटा ही देते हैं, जीरो प्लस सी, सी कितना है यहाँ पे देखिए, सी है यहाँ पे सी टू, तो plus c two divided by, denominator में क्या आ रहा है, divided by square root of a square plus b square. तो ए कितना है हमारे पास, अगेन देख लीजिए, ए है हमारे पास एम, तो एम स्क्वायर प्लस बी कितना है हमारे पास, बी है वाई का कोफिशिएंट यानी कि माइनस वन का होल स्क्वायर। तो बड़ा सिंपल है। तो यहाँ पे देखिए डी डायरेक्टली मिल जाएगा आपको, d इज इक्वल टू क्या आ रहा है देखिए, m into minus c one, देखिए एम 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 कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे आ रहा है mod of c two minus c one divided by square root of m square plus one. तो ये जो डिस्टेंस है वो आपको डायरेक्टली पता चल जाएगा। यहाँ पर अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे देखिए सी वन और सी टू जो हैं वो वाई इंटरसेप्ट हैं लाइन एल वन और एल टू के। ध्यान से देखिए यहाँ पे सी वन और सी टू वाई एक्स जो लाइन एल वन और एल टू हैं उनके इंटरसेप्ट हैं, और एम स्लोप है दोनों लाइंस का, क्योंकि दोनों लाइंस पैरेलल हैं तो उन दोनों का स्लोप है। बहुत सारे बच्चे जो सी वन और सी टू है उसकी जगह, जगह पे सी रख देते हैं a x plus b y plus c वाली फॉर्म में, और फिर आंसर गलत आ जाता है, तो इसका आप ध्यान रखिए। तो आई होप कि आपको ये सारे टॉपिक्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज, कोई भी डाउट्स हैं तो आप मुझे Facebook, कमेंट, Instagram कहीं पर भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इस टॉपिक से, Straight line से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो आप क्वेरीज मुझे पूछ सकते हो उससे पहले। So so see you in the next lecture. Thank you very much.